आज के वीडियो में dna fingerprinting को समझाएंगे, जिसके अंतर्गत dna fingerprinting क्या है, dna fingerprinting की खोज किसने की और कब की, dna fingerprinting का सिद्धांत क्या होता है, dna fingerprinting की क्रियाविधि मतलब dna fingerprinting कैसे की जाती है, चित्र सहित समझाएंगे और साथ में dna fingerprinting के उपयोग को भी बताएंगे। अर्थात पूरी जानकारी चित्र सहित आसान भाषा में आपको समझाएंगे। तो चलिए सबसे पहले dna fingerprinting की परिभाषा समझा देते हैं।
अलग अलग व्यक्ति के डीएनए के न्यूक्लियोटाइड क्रम या सीक्वेंस की तुलना करके उनके बीच के संबंध के अध्ययन की प्रक्रिया को dna fingerprinting कहा जाता है। चलिए इस परिभाषा को चित्र के माध्यम से समझ लेते हैं। तो ये एक डीएनए का खंड है। हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं कि डीएनए डबल हेलिक्स होता है जो न्यूक्लियोटाइड्स के जुड़ने से बनता है। ये न्यूक्लियोटाइड्स एक विशेष क्रम या सीक्वेंस में जुड़ते हैं। संसार भर में जितने भी मनुष्य हैं, जितने भी व्यक्ति हैं, उनके डीएनए में न्यूक्लियोटाइड का जो क्रम होता है, जो सीक्वेंस होता है, लगभग एक जैसा होता है, लगभग एक जैसा होता है या लगभग एक समान होता है। लेकिन डीएनए में कुछ ऐसी भी जगहें होती हैं, कुछ ऐसे भी स्थान होते हैं, कुछ ऐसी भी एरिया होती हैं जहां न्यूक्लियोटाइड क्रम या सीक्वेंस में अंतर होता है, अथवा कहें तो कुछ जगहों पर डीएनए बिल्कुल यूनिक होता है, सबसे अलग होता है। अर्थात डीएनए में कुछ एरिया ऐसी होती हैं जो हर व्यक्ति से एकदम अलग होती हैं, यानी एक व्यक्ति का डीएनए दूसरे व्यक्ति से पूरा पूरा डिफरेंट होता है कुछ जगहों पर। इसी चीज को देखते हुए कहा जाता है कि हर इंसान का डीएनए अलग होता है और यही वो डीएनए के स्थान हैं जिनसे अपराधियों को पहचाना जाता है, इन्हीं स्थानों से जो बिल्कुल अलग होते हैं सबसे। तो परिभाषा में कहा गया है कि अलग-अलग व्यक्ति के डीएनए, तो जैसे कोई दो व्यक्ति हैं, उन दोनों के इसी यूनिक जगह के डीएनए की जांच की गई और जांच के बाद डीएनए के सीक्वेंस या क्रम का मिलान किया गया या तुलना की गई। अब तुलना के बाद क्या-क्या मिल रहा है, यानी उन दोनों में क्या-क्या संबंध है, इस चीज को देखा गया, इसी को dna fingerprinting कहा जाता है। तो dna fingerprinting की खोज एलेक्स जेफरी ने की थी। dna fingerprinting की खोज एलेक्स जेफरी और उनके सहयोगी वैज्ञानिकों ने, सहयोगी साथियों ने सन 1985 ईस्वी में किया था। आप लोग याद रखेंगे ये dna fingerprinting की खोज किसने की। आप लोगों को याद रखना है, बहुत सारे परीक्षाओं में पूछा जाता है कि dna fingerprinting की खोज किसने की, तो dna fingerprinting की खोज एलेक्स जेफरी और उनके सहयोगियों ने सन 1985 ईस्वी में किया था। तो जिस तरह से पुराने समय में लोग व्यक्तियों की पहचान के लिए परंपरागत रूप से अंगुली चिन्ह का प्रयोग करते थे, अंगूठे का प्रयोग करते थे, बिल्कुल उसी तरह से अब dna fingerprinting में होता है। तो dna fingerprinting को डीएनए प्रोफाइलिंग अथवा डीएनए टाइपिंग भी कहा जाता है। तो डीएनए प्रोफाइलिंग कहो या dna fingerprinting कहो या डीएनए टाइपिंग कहो, एक ही बात है। तो किसी भी नाम से पूछा जाए आप लोग ये सभी नाम याद रखेंगे, यही बताना है आपको। तो कुल मिलाकर के dna fingerprinting का सिद्धांत क्या होगा, प्रिंसिपल ऑफ dna fingerprinting क्या होगी? सभी मनुष्यों के डीएनए में 99.9% डीएनए अनुक्रम एक समान होते हैं, यानी जितने भी मनुष्य हैं उन सभी में 99.9% डीएनए एक समान होता है, बिल्कुल एक जैसे होता है। केवल 0.1% न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस में अंतर होता है, यानी कितना डीएनए में अंतर होता है, 0.1% सबसे अलग होता है, सबका यूनिक होता है, वो बिल्कुल किसी से नहीं मिलता है। ये अंतर दोनों प्रकार के न्यूक्लियोटाइड्स अनुक्रमों या सीक्वेंस में पाए जाते हैं। तो dna fingerprinting केवल रिपीटेटिव सीक्वेंस में विभिन्नताओं के आधार पर होती है। जो रिपीटेटिव सीक्वेंस होता है उसमें विभिन्नताओं के आधार पर होती है। अब प्रश्न आया कि रिपीटेटिव सीक्वेंस क्या है। डीएनए को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक बल्क डीएनए और दूसरा सैटेलाइट डीएनए। जो बल्क डीएनए है ये 99.9% होता है, जिसे हम कोडिंग डीएनए कहते हैं, काम का डीएनए कहा जाता है। और दूसरा है सैटेलाइट डीएनए या इसे नॉन कोडिंग डीएनए कहते हैं, और ये कितना होता है 0.1%। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि जो 99.9% है इस ये डीएनए सभी में समान होता है और 0.1% डीएनए किसी में भी समान नहीं होता, सबसे अलग होता है। तो जो बल्क डीएनए है या कोडिंग डीएनए है, मतलब 99.9% सभी जीवों में समान होता है डीएनए, और जो सैटेलाइट डीएनए है मतलब सभी जीवों में भिन्न होता है, बिल्कुल अलग होता है। ये सैटेलाइट डीएनए को ही रिपीटेटिव सीक्वेंस कहते हैं। और रिपीटेटिव सीक्वेंस क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये बार बार रिपीट होते हैं, इसमें सीक्वेंस बार बार वही आते हैं, इसलिए रिपीटेटिव सीक्वेंस हो गया। ये दो प्रकार का होता है, मिनी और माइक्रो। मिनी में 10 से 60 बेस पेयर्स पाए जाते हैं, जबकि जो माइक्रो होता है इसमें 1 से 8 बेस पेयर्स पाए जाते हैं। मिनी के अंतर्गत वी एन टी आर आता है, जबकि माइक्रो के अंतर्गत एस टी आर आता है। वी एन टी आर का पूरा नाम वेरिएबल नंबर टेंडम रिपीट होता है, जबकि एस टी आर का पूरा नाम शॉर्ट टेंडम रिपीट्स होता है। तो जो वी एन टी आर है इसकी लंबाई अलग होती है, कॉपी भी अलग होती है, सबसे बिल्कुल अलग, बिल्कुल एकदम अलग। इसी आधार पर dna fingerprinting बनाया जाता है या dna fingerprinting इसी के आधार पर किया जाता है। तो रिपीटेटिव सीक्वेंस क्या हुआ आपको समझ में आ गया होगा।
चलिए अब dna fingerprinting की क्रियाविधि अर्थात dna fingerprinting कैसे की जाती है चित्र सहित आपको समझा देते हैं।
चलिए अब dna fingerprinting की क्रियाविधि को समझ लेते हैं। तो इसमें पहला स्टेप है घटना स्थल से hair root, skin, semen, blood को कलेक्ट करना, उससे डीएनए अलग करना है। मतलब अब घटना स्थल पर जो खून या बाल की जड़ या त्वचा, वीर्य, इनमें से जो भी मिला उससे डीएनए अलग करना है। यानी घटना स्थल से जो खून या ब्लड सैंपल मिला है उसमें ब्लड सेल्स होंगी, ब्लड की कोशिकाएं होंगी, उन कोशिकाओं में केंद्रक, केंद्रक के अंदर डीएनए होगा, उस डीएनए को निकालेंगे और उसमें से डीएनए को निकालने के लिए अगले स्टेप पर चलेंगे, सेंट्रीफिकेशन ऑफ डीएनए या आइसोलेशन ऑफ डीएनए, या कह लीजिए कि डीएनए को अलग करना या निकालना। तो सेंट्रीफिकेशन को हिंदी में अपकेंद्रण कहा जाता है, अपकेंद्रण। इस पे करते क्या है, इस क्रिया में डीएनए को निकालने के लिए पदार्थ को तेजी से गोल गोल घुमाया जाता है या अपकेंद्रण किया जाता है, जिससे डीएनए अलग हो जाता है। अब डीएनए अलग तो हो जाता है लेकिन उसकी लंबाई अधिक होती है या कह लीजिए कि लेंथ अधिक होती है, इसलिए उसे छोटा करना पड़ेगा। अब डीएनए को छोटा करने के लिए
Use of molecular scissors.
अथवा use of restriction endonuclease enzyme, मतलब डीएनए को काटने के लिए हमें कैंची की जरूरत होगी। चूंकि डीएनए एक बृहद मॉलिक्यूल है, अणु है, अतः इसे काटने के लिए मॉलिक्यूलर कैंची की आवश्यकता होती है या कह लीजिए कि आणविक कैंची की आवश्यकता होती है। और उस आणविक कैंची का नाम है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। यह कैंची अथवा यह एंजाइम डीएनए को अलग-अलग आकार के छोटे बड़े खंडों में तोड़ देता है अथवा कह लीजिए कि छोटे बड़े खंडों में काट देता है और हमें डीएनए के अलग-अलग साइज के फ्रेगमेंट प्राप्त हो जाते हैं। अब ये जो छोटे बड़े खंड मिले या छोटे बड़े फ्रेगमेंट मिले, इन्हें अलग-अलग करना है। Separation of DNA fragment by gel electrophoresis पर आते हैं। तो डीएनए खंडों को अलग करने के लिए ये ट्रे जैसा एक प्लेट होती है या खुला बक्सा होता है, इसमें ऊपर एगारोज जेल भरा हुआ है या डाला गया है और इसके इधर किनारे छोटे-छोटे गड्ढे होते हैं। डीएनए फ्रेगमेंट के घोल को इन्हीं गड्ढों में डाल दिया जाता है। आप सभी जानते हैं कि डीएनए नेगेटिवली चार्ज होते हैं, जो डीएनए है ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं। इसके विपरीत इधर पॉजिटिवली चार्ज लगाना पड़ेगा, तो पॉजिटिवली चार्ज लगा दिया गया है, एनोड लगा दिया गया है।
अब जैसे ही पावर ऑन करते हैं तो डीएनए के फ्रेगमेंट पॉजिटिव चार्ज की तरफ भागने लगते हैं। अब यदि मन में प्रश्न हो कि किसकी सहायता से भागते हैं, तो एगारोज जेल की सहायता से भागते हैं, क्योंकि इस पर एगारोज जेल पड़ा हुआ है, उसी की सहायता से भागते हैं। कुछ समय में छोटे खंड दूर और बड़े खंड पास रह जाते हैं, यानी जो छोटे-छोटे से खंड हैं वो दूर तक चले जाते हैं, जो बड़े खंड हैं वो थोड़ा पास ही रह जाते हैं। इस प्रकार से जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा छोटे खंड और बड़े खंडों को अलग-अलग कर लिया जाता है। अब अगला स्टेप है use of nitrocellulose membrane. Nitrocellulose membrane मतलब डीएनए के इन खंडों को फिल्टर पेपर के द्वारा जेल से अलग कर लेते हैं, यानी एक नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन लेकर के जेल से डीएनए के खंडों को उठा लेंगे। ये काम कैसे करेंगे? तो जेल प्लेट पर नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन चिपका करके डीएनए खंडों को उठाते हैं। इस क्रिया को सर्दन ब्लॉटिंग कहा जाता है। सर्दन ब्लॉटिंग मतलब एगारोज जेल से नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन द्वारा डीएनए खंडों को उठाना ही सर्दन ब्लॉटिंग कहलाता है। ऐसा करने से नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन पर जो डीएनए होते हैं, डीएनए के खंड चिपक जाते हैं और डीएनए खंड नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन पर चिपक तो जाते हैं लेकिन दिखते नहीं हैं, हम उन्हें देख नहीं पाते हैं। अब इन खंडों को देखने की आवश्यकता है, तो देखने के लिए नेक्स्ट स्टेप है hybridization with radioactive probe. Hybridization with radioactive probe अथवा यूज ऑफ प्रोब, यानी अब प्रोब का यूज करेंगे ताकि लक्षण दिखने लगे या डीएनए खंड दिखने लगे। तो हाइब्रिडाइजेशन क्यों किया जाता है? उत्तर होगा कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर्स बाइंड करने के लिए। कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर्स को बाइंड करने के लिए हाइब्रिडाइजेशन किया जाता है। यदि पूछा जाए कि प्रोब क्या है तो बताएंगे लैब में बनाए गए डीएनए के छोटे-छोटे एक सूत्रीय खंडों को प्रोब कहा जाता है। प्रोब क्या है? लैब में बनाए गए डीएनए के छोटे-छोटे एक सूत्रीय खंडों को प्रोब कहते हैं। जो वीएनटीआर होते हैं इनमें से रिपीटेटिव सीक्वेंस होते हैं। वीएनटीआर क्या है? रिपीटेटिव सीक्वेंस होते हैं, जैसे ए टी सी जी, ये वीएनटीआर है। तो प्रोब में इसी का कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर बनाया जाता है। जो प्रोब होता है इसी का कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर बनाते हैं ताकि इसी से जाकर वो जुड़ जाए और डीएनए का खंड पूरा हो जाए। अब इसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर क्या होगा? तो ए का टी, टी का ए, सी का जी और जी का सी होगा। इस प्रकार से प्रोब वीएनटीआर से जुड़ जाते हैं और डीएनए खंड पूरा हो जाता है। अब अगले स्टेप में एक्सरे पास करेंगे, यानी अब डीएनए खंडों को एक एक्सरे फिल्म पर लिया जाता है। जैसे ही एक्सरे करते हैं डीएनए खंड चमकने लगते हैं और अंत में कुछ इस तरह से सैंपल हमें प्राप्त होते हैं। एक संदिग्ध व्यक्ति का डीएनए ये है, दूसरे संदिग्ध व्यक्ति का डीएनए ये है।
और ये डीएनए अपराध वाली जगह का है, जहां अपराध हुआ था उससे जो डीएनए प्राप्त हुआ है ये वाला है। तो इन दो व्यक्तियों पर शक है कि इनमें से किसी एक ने अपराध किया है। हम सभी लोग जानते हैं कि क्रोमोसोम पेयर्स में होते हैं, जोड़े में होते हैं, एक पिता से और दूसरा माता से प्राप्त होता है। और मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि मनुष्य की प्रत्येक कोशिका में 46 गुणसूत्र होते हैं। अब मान लेते हैं कि ये सातवां क्रोमोसोम या गुणसूत्र है और ये दूसरा है और ये सोलहवां है। इसी तरह से दूसरे संदिग्ध व्यक्ति का है और यही क्रोमोसोम संख्या तीसरे वाले की भी है। तीसरे वाले का मतलब है जो डीएनए अपराध वाली जगह से प्राप्त हुआ था उसका है। अब क्रोमोसोम नंबर जो सेवन है इसमें देखिए ऊपर तीन रिपीट्स हैं, नीचे चार रिपीट्स हैं। दूसरे वाले में ऊपर ग्यारह रिपीट्स हैं, नीचे नौ रिपीट्स हैं। इसी तरह से दूसरे क्रोमोसोम में काउंट करने पर आठ सात और दूसरे व्यक्ति में आठ सात निकलते हैं। फिर सोलहवें गुणसूत्र या क्रोमोसोम में काउंट करने पर पाँच दस और पाँच दो निकलते हैं। अब अपराध वाली जगह से प्राप्त डीएनए को देखते हैं तो सातवें क्रोमोसोम में ग्यारह स्मॉल वेरिएबल टेंडम रिपीट्स प्राप्त हुए हैं। फिर दूसरे वाले में नौ स्मॉल वेरिएबल टेंडम्स रिपीट्स प्राप्त हुए हैं। फिर अगले में आठ और सात स्मॉल वेरिएबल्स टेंडम रिपीट्स प्राप्त हुए हैं और फिर पाँच और दो वेरिएबल टेंडम्स रिपीट्स प्राप्त हुए हैं। अब मिलान करते हैं तीनों का कि किसका सेम मिल रहा है। तो देखिए इसका डीएनए अपराध की जगह से प्राप्त डीएनए से सेम मिल रहा है। इसका, इस व्यक्ति का जो डीएनए है और जो अपराध वाली जगह से प्राप्त डीएनए है, इन दोनों का सेम मिल रहा है, एक जैसा मिल रहा है, इसलिए अपराधी ये दूसरा व्यक्ति होगा। अब इन दो संदिग्ध व्यक्तियों के डीएनए को ए तथा बी से दर्शाया गया है और जो अपराध वाली जगह से मिला है उसे सी से दर्शाया गया है। आप क्या करते हैं, एक्सरे के बाद प्राप्त डीएनए को तीनों यानी ए बी सी इनकी तुलना करने पर तुलना करने पर क्या होता है कि जो संदिग्ध व्यक्ति बी है इसका मिलान सी वाले से हो जाता है। सी वाले का मतलब क्या हुआ, जो घटना स्थल से प्राप्त हुआ था डीएनए उससे मेल खा रहा है, इसलिए बी वाला ही अपराधी होगा। चलिए अब एक बार जल्दी से और रिवीजन कर लेते हैं। तो घटना स्थल से खून, बाल की जड़, त्वचा, वीर्य या जो हड्डी होती है कुछ भी अगर मिलता है इनमें से, तो उसमें से ये क्या करेंगे, हम डीएनए को निकाल लेंगे। डीएनए कैसे निकालेंगे, अलग करने के लिए उसका आइसोलेशन करेंगे और फिर आइसोलेशन करने के बाद डीएनए बड़ा सा प्राप्त हो जाएगा जिसकी लेंथ अलग होगी, बड़ी होगी।
तो उसे मॉलिकुलर सीजर्स से काटेंगे, यानी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम से उसको काट देंगे। तो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम का प्रयोग करने से या आणविक कैंची का प्रयोग करने से छोटे बड़े खंड डीएनए के प्राप्त हो जाए। अब जो छोटे बड़े खंड प्राप्त हुए हैं इनको अलग-अलग करना है, तो अलग-अलग करने के लिए जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करेंगे। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के बाद अलग-अलग जो खंड हो गए हैं, यानी छोटे वाले अलग, बड़े वाले अलग, उसको एक फिल्टर पेपर पर यानी नाइट्रोसेल्यूलोज मेम्ब्रेन पर उतार लेंगे और फिर उसमें प्रोब डाल देंगे। प्रोब डालने के बाद उसका एक्सरे करेंगे। एक्सरे करके फिर जो हमें प्राप्त होगा उसकी तुलना कर लेंगे। इस तरह से हमें अपराधी का पता चल जाएगा। इस तरह से dna fingerprinting की जाती है या मैकेनिज्म ऑफ dna fingerprinting होती है।
चलिए अब dna fingerprinting के उपयोगों को समझा देते हैं।
पहला उपयोग है, इसके द्वारा अपराधियों, निर्दोष व्यक्तियों एवं दुर्घटनाओं में मरने वाले की पहचान की जा सकती है। fingerprinting के पहले उपयोग में बताया गया है कि dna fingerprinting के द्वारा अपराधियों की पहचान की जा सकती है। पहले अपराधी वाला देखते हैं। तो अपराधी कई तरीके के होते हैं, जैसे किसी ने किसी का कत्ल कर दिया हो या कह लीजिए कि हत्या कर दी हो, तो dna fingerprinting के द्वारा उस हत्यारे को या उस कत्ल करने वाले को या कह लीजिए कि उस अपराधी को पहचाना जा सकता है। यदि आपके मन में प्रश्न हो कि कैसे पहचानेंगे, तो मेरे चैनल में पूरी क्रियाविधि, पूरी मैकेनिज्म dna fingerprinting कैसे की जाती है, इसका वीडियो अपलोडेड है, आप लोग चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। अब यदि किसी ने बलात्कार किया हो तो वह भी अपराधी हुआ, dna fingerprinting के द्वारा इसको भी पहचाना जा सकता है, क्योंकि जहां पर अपराध किया गया है, चाहे वो कत्ल किया गया हो, हत्या की गई हो या बलात्कार किया गया हो, तो उस जगह पर कई चीजें मिल सकती हैं। जैसे हो सकता है अपराधी का बाल गिर गया हो तो बालों की जड़ से निकाल लेंगे डीएनए को, खून यानी ब्लड गिरा होगा तो उससे उसकी कोशिकाओं से डीएनए को निकाल लेंगे, वीर्य गिरा होगा तो उसकी कोशिकाओं से, ऐसे ही थूका होगा तो उसकी कोशिकाओं से निकाल लेंगे। तो इन पदार्थों में से कोई भी एक मिल जाता है, बस उसी से डीएनए निकाल लिया जाता है और डीएनए निकाल करके fingerprinting के द्वारा उस अपराधी की पहचान कर ली जाती है और इस तरह से उसे सजा मिल जाती है। अब इसी पॉइंट में आगे लिखा गया है कि निर्दोष व्यक्तियों की पहचान भी की जा सकती है। मतलब यदि कोई व्यक्ति निर्दोष है और उसे फंसाया जा रहा है, मौका वारदात से मिले डीएनए का मिलान उस निर्दोष व्यक्ति के डीएनए से किया जाता है। अब यदि वह निर्दोष है तो उसका डीएनए अपराध वाली जगह से प्राप्त हुए डीएनए से मेल नहीं खाएगा, उससे नहीं मिलेगा, इस प्रकार से उसे छोड़ दिया जाएगा, यानी इस प्रकार से उसे निर्दोष साबित कर दिया जाएगा। फिर इसी वाक्य में लिखा गया है कि दुर्घटनाओं में मरने वालों की पहचान भी की जा सकती है, तो इसमें भी dna fingerprinting के माध्यम से उसे पहचाना जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, खोए हुए बच्चों के माता-पिता की पहचान भी dna fingerprinting के द्वारा की जा सकती है। यानी
इसी विधि के द्वारा या dna fingerprinting विधि के द्वारा पैतृकता की पहचान भी की जा सकती है। अगर किसी बच्चे के माता पिता खो गए हैं तो उसकी पहचान भी की जा सकती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, dna fingerprinting के द्वारा किसी संतान के पिता होने की पुष्टि की जा सकती है। मतलब वह लड़का उसी पिता का है या नहीं है, इसकी जांच dna fingerprinting के द्वारा हो जाती है। देखा होगा अक्सर वल्दियत के झगड़ों में ऐसा होता है, या कह लो कि विवादग्रस्त वल्दियत का समाधान करने में इसी से उसका निष्कर्ष निकाला जाता है, यानी dna fingerprinting के माध्यम से उसको हल किया जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, अस्पताल से चोरी हुए शिशु को उसके माता-पिता तक पहुंचाया जाता है, यानी dna fingerprinting अथवा डीएनए प्रोफाइलिंग अथवा डीएनए अंगुली छापी, कई सारे इसके नाम हैं। अगर dna fingerprinting पूछा जाए, डीएनए प्रोफाइलिंग पूछा जाए, डीएनए अंगुली छापी पूछा जाए, सब एक ही है। तो इसके द्वारा ही चोरी किए गए बच्चे की पहचान करके उसके असली माता-पिता तक पहुंचाया जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, dna fingerprinting के द्वारा कुटुंब के सदस्यों के बीच रुधिर संबंधों को ज्ञात किया जाता है, यानी बंधुता का विश्लेषण भी किया जाता है। किसके द्वारा? तो dna fingerprinting के द्वारा। उस घर में, उस कुटुंब में जो भी सदस्य रह रहे हैं वो भाई बहन हैं कि नहीं हैं, इसकी पहचान भी dna fingerprinting के द्वारा की जाती है। आपको बता दें कि भारत में हैदराबाद का कोशिका एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र हैदराबाद में है। कोशिका एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र एक अत्याधुनिक प्रयोगशाला है जहां पर dna fingerprinting का कार्य किया जाता है। हत्या, बलात्कार, पैतृकता आदि विवादों में डीएनए परीक्षण इस केंद्र में होता है और जो जज होते हैं वह जज इसी केंद्र द्वारा डीएनए मैचिंग के आधार पर अपराधी को सजा देते हैं।
आशा है आप सभी लोगों को dna fingerprinting अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।